अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है फ़िज़ा अब्दुल मनान। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। Gohar Publishers में आप सबको खुश आमदीद। हमारा मोटो है redefining the geography of education through digital resources for conceptual learning और हमारी किताब का नाम है Gohar Grace Urdu Nursery four plus. सफ़ा नंबर चार पे हमारे पास मौजूद है अलिफ़, हरूफ तहजी का पहला हर्फ, लेकिन उससे पहले कुछ हदायत हैं जो असातिज़ा के लिए हैं। देखते हैं वो क्या हदायत हैं। हदायत नंबर एक पे हमारे पास मौजूद है हर्फ अलिफ़ रेत सैंड बॉक्स पर लिख के दिखाएं और बच्चों से इसकी मश्क करवाएं। अलिफ़ और इससे शुरू होने वाले अल्फाज की पहले ख़ुद बुलंद ख्वानी करें, फिर बच्चों से करवाएं। अलिफ़ से शुरू होने वाले मज़ीद अल्फाज की फ़्लैश कार्ड से वजाहत करें, जैसे स्त्री, आलू, अचार वगैरह। बच्चों को बताएं कि अंगूर और अमरूद फल हैं। दो हरफी लफ्ज़ पढ़ें और बच्चों से दोहराएं। अब हम बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ। सबसे पहले आप बच्चों देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास मौजूद है अलिफ और यहाँ पे बहुत सारी तस्वीरें बनी हुई हैं। हम देखते हैं कि इन तस्वीरों में क्या-क्या बना हुआ है। यहाँ पे हमारे पास मौजूद है अमरूद, यहाँ पे हमारे पास मौजूद है एक घर, बहुत ज़्यादा घास भी बनी हुई है। यहाँ पे हमारे पास मौजूद है अंगूर की बेल और यहाँ पे एक लड़का भी है और लड़की भी है और यहाँ पे आपको कुछ फूल भी नज़र आ रहे होंगे। एक इस तरह से जैसे एक पार्क सा बना हुआ है, ये ऐसे लग रहा है ना जैसे कोई तफरीही मकाम होता है। और अब हम देखते हैं यहाँ पे कुछ तस्वीरें और भी बनी हुई हैं, जैसा कि अंगूर, अदरक और अमरूद। अब यहाँ पे तो बहुत सारी चीज़ें बनी हुई हैं ना, तो अब हम यहाँ पे देखते हैं कि अलिफ अ के दोस्त कौन-कौन से हैं। यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले मौजूद है अंगूर। अंगूर, अलिफ अ अंगूर। अंगूर जो है किस रंग का है? जामुनी रंग का है। और आपको पता है कि अंगूर और भी दो तरह के होते हैं, जैसे कि काले रंग का भी होता है, सब्ज रंग का भी होता है। और यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं जामुनी रंग का अंगूर मौजूद है। इसके बाद हमारे पास मौजूद है अदरक। अदरक जो है सब्ज़ी होती है जिसको मामा सालन बनाने में इस्तेमाल करती हैं। इसके बाद हमारे पास मौजूद है अमरूद। अलिफ अ अमरूद। अमरूद जो है वो फल होता है और इसका रंग क्या होता है? सब्ज रंग होता है इसका। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे अलिफ अ अंगूर, अंगूर जो है वो किसका दोस्त है? अलिफ का दोस्त है। लेकिन आपको पता है कि अंगूर के आगे जो हर्फ है, हर्फ के भी आगे दोस्त हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे अलिफ है, अलिफ के ऊपर क्या है? ज़बर है, तो हम इसको क्या पढ़ेंगे? अ।
आ पढ़ेंगे। यहाँ पे नून है हमारे पास और यहाँ पे गाफ के ऊपर क्या है? पेश है। तो इसको गाफ को ऊ के साथ पढ़ेंगे तो हम क्या होगा? गु होगा इसको। आमद आ, नून, गा, उ, गु। यहाँ पे हमारे पास है वाव और यहाँ पे हमारे पास रे। अलिफ, आ, अन, गूर। और यहाँ पे हमारे पास है अदरक। अब अदरक की भी कुछ दोस्ती है मज़ीद आगे अरबों के साथ। यहाँ पे देखें, जैसा कि ज़बर ज़बर है फिर यहाँ पे दोबारा से ज़बर है तो हम इसको कैसे पढ़ेंगे? अ, द, अत, र, क, अदरक। यहाँ पे हमारे पास मौजूद है अमरूद। अमरूद की भी किसके साथ दोस्ती है? ज़बर के साथ और पेश के साथ दोस्ती है। तो इसको कैसे पढ़ेंगे? अम अम, र, उ, रू, र, उ, रू, उ, द, अमरूद। अंगूर, अलिफ आ अंगूर, अलिफ आ अदरक, अलिफ आ अमरूद। अब यहाँ पे हमारे पास मौजूद है दो हरफी लफ्ज़। यहाँ पे हमारे पास मौजूद है दो हरफी लफ्ज़ और दो हरफी लफ्ज़ में हम देखेंगे कि अलिफ की किस किस के साथ दोस्ती हुई है। अलिफ की दोस्ती हुई है यहाँ पे अलिफ, बे, अब, या आप इनको आवाज़ों के साथ भी पढ़ सकते हैं, जैसा कि अ, ब, अब। इसके बाद अलिफ की दोस्ती है ज़ेर के साथ और सीन के साथ। इसको हम कैसे पढ़ेंगे? अलिफ ज़ेर सीन इस, या फिर आ ज़ेर सी इस, या फिर आ ज़ेर इस। यहाँ पे अलिफ की दोस्ती है पेश के साथ और नून के साथ, तो इसको हम पढ़ेंगे अलिफ पेश नून उन, यानी उ न उन। जी बच्चों, सफ़ा नंबर चार पे आपको अलिफ के दोस्तों से मिलकर बहुत खुशी हुई होगी और साथ ही साथ में आपको ज़बर, ज़ेर और पेश के बारे में भी पता चल गया होगा। किसी बड़े की रहनुमाई के साथ दोहराते रहें ताकि आपकी रवानी बनी रहे। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।